लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
अब यहां एक कायदा बता देता हूं, बीवी के लिए भी और मर्दों के लिए भी, इसे जिंदगी भर याद रखना। ये रिश्ता जो है ना, ये गिव एंड टेक का रिश्ता है, रिश्ता है गिव एंड टेक का रिश्ता, लो और दो। आप जिस तरीके से अपने शौहर से उम्मीद रखती हैं कि आपका शौहर आपको प्यार दे, तो आप भी अपने शौहर को प्यार दो। आप चाहते हैं कि शौहर आपको अटेंशन फराहम करे, तो आप भी शौहर को अटेंशन। अब ये नहीं, मैंने अभी परसों ही की बात है, एक फैमिली को मैंने जो है वो समझाया, रात को डेढ़ बजे बहन से डिस्कस कर रही थी, मुझे मैसेज आया कि हजरत देखो ये रात की, समझाया मैंने कि ये कोई वक्त है? तो कहने का मकसद ये है कि सोचती नहीं है बहुत, बहुत सारी औरतें, और मर्द भी नहीं सोचते, और गिव एंड टेक का ये रिश्ता है। आप जो चीज़ की उम्मीद आप चाहती हैं, आप चाहते हैं, जैसे मर्द की पोजीशन है कि आपकी बीवी जो है वो अच्छी तरीके से बन संवर कर आपका वेलकम करे, वो अच्छी तरीके से साफ सुथरे कपड़े पहनी हुई हो, जब आप घर पहुंचे तो साफ सफाई का माहौल अच्छा हो, घर में सारी चीज़ें सलीके से हों, बच्चे अच्छी तरीके से तैयार होकर के हों। और आपकी पोजीशन ये है कि घर में एंट्री करते हैं सिगरेट पीते हुए, तंबाकू खाते हुए, गुटखा खाते हुए, और फिर जैसे तैसे बैठे, लाओ क्या खाना है जल्दी से दो, खाए पिए, और मुंह से बदबू आ रही, और बैठ गए अपने बीवी बच्चों के साथ। तो बीवी से तो आप उम्मीद रखते हैं कि बिल्कुल साफ सुथरी रहे, और खुद का हाल क्या है? अब इसके लिए उसूल क्या है? फरमाया गया कि आप घर जब पहुंचे तो सबसे पहला काम यह करें कि जितने भी आपके टेंशन, चाहे वो बिजनेस के हों, चाहे जॉब के हों, चाहे कोई भी आपके टेंशन हो, उनको सबको घर के दरवाजे पर रख करके आप घर में जब एंटर हो तो मुस्कुराते हुए एंटर हो, मुस्कुराते हुए एंटर हो। और मुस्कुराते हुए घर में एंटर होना ये भी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। हंसते हुए घर में एंटर हो, जाएं, अपना सामान रखें, बैग रखें, फ्रेश हों, शावर लें, ब्रश करें, अच्छी तरीके से तैयार हों, कपड़े चेंज करें, और उसके बाद फैमिली के साथ बैठ करके बात करें। और बहुत सारी औरतों के जो प्रॉब्लम है उसको मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन मर्दों को मैं बताऊं कि आपको करना क्या है, फैमिली लाइफ डिस्टर्ब क्यों होती है। अच्छी लाइफ के लिए आपको परफ्यूम इस्तेमाल करें, खुशबू लगाएं, मर्दों को तो इजाजत है, लेकिन वही बदबू बदन से आ रही है, और वही मेले कुचेले कपड़े पहने हुए हैं। अजीब सिचुएशन होती है घर पहुंचने के बाद, सारी थकान के बाद उनको बस रिश्ता बस ही, बीबी जरा सर में तेल लगा दो, पैर दबा दो। अल्लाह बिल्लाह, कहां से हमने ये सब सीखा है? ये गिव एंड टेक का रिश्ता है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुताल्लिक उम्मुल मुमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा गया कि रसूल गिरामी वक़ार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब घर तशरीफ़ लाते थे तो सरकार के आने का तरीक़ा क्या था? तो उम्मुल मुमिनीन फरमाती हैं कि हुजूर जब घर तशरीफ़ लाते थे मुस्कुराते हुए तशरीफ़ लाते थे, और घर में दाखिल होने के बाद तहक्कुमाना अंदाज नहीं होता था, यानी ऑर्डर करने वाली पोजीशन नहीं होती, बल्कि हुजूर खुद अपना काम अपने हाथों से अंजाम दे दिया करते थे। ये मेरे आका की सिचुएशन। आज तो तलाक की वजह भी बसा औकात ये बन जाती है कि मैं घर में एंटर हुआ, बीवी ने मुझे पानी तक नहीं पूछा, इसके माँ बाप ने यह भी नहीं सिखाया, ऐसी बीवी को घर में रख के मैं क्या करूं? वजह यह है कि हम उस दौरे जहालत की बात कर रहे हैं। तो इस चीज को जहन के अंदर रखें कि आप घर में जब एंटर हों मुस्कुराते हुए एंटर हों। और दूसरी चीज, आप घर में दाखिल हों तो अपनी बीवी से मोहब्बत का इजहार करें। इस तरीके से भी आप कह सकते हैं कि बड़ी मुश्किल से मैंने पूरा दिन काटा है तुम्हारे बगैर, लेकिन ये सारी बातें तो किसी और के लिए आपने छोड़ रखी हैं ना। आज का नौजवान ये सारे जुमले, इजहार मोहब्बत ये हुक्म है, अपनी बीवी से इजहार मोहब्बत ये हुक्म है कि आप करो कि मैं तुम्हें बहुत चाहता हूं, ये कहो तुम अपनी बीवी से, और बल्कि इसको प्रूफ करो। और प्रूफ करने का तरीका क्या है? उसके एब्सेंट के अंदर, उसकी जुदाई के हवाले से आपको फिक्रमंद रहना चाहिए। वो अगर माँ के यहाँ गई, खैरियत से पहुंची कि नहीं पहुंची, कोई तकलीफ तो नहीं है, आराम से तो है, दिन में दो चार मरतबा उसकी खैरियत पूछ लें तो उससे भी महसूस होगा मैं अकेली नहीं, मेरा कोई है। लेकिन यहाँ तो मसला ये है कि बस गई तो गई, अल्लाह करे कि अब ये ना आए, ये सोच होती है। कहाँ से रिश्ते अच्छे रहेंगे? मैं जो बातें आपसे अर्ज कर रहा हूं इसे दिलो दिमाग में महफूज कीजिए, और आप अगर सोसाइटी का जायजा लेंगे तो आपको ये चीज नुमायां तौर पर मिलेगी, और आप देखेंगे कि ये छोटी छोटी रीज, छोटी छोटी बातें बहुत बड़ा सबब बन जाती हैं आपस के डिस्प्यूट का और रिश्ते की दरार का। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आका करीम रऊफ़ रहीम अलैहि तहियत व तस्लीम बीवी से प्यार का इजहार किस तरीके से फरमाते थे? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर।
रसूल गिरामी वक़ार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, उम्मुल मुमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह तआला अन्हा जब घर में थी और अपनी सहेलियों के साथ बैठी हुई थी, सरकार तशरीफ़ लाए तो सारी सहेलियां उठ करके भाग गईं। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मुल मुमिनीन की सारी सहेलियों को बुलाकर अपनी बीवी के पास बिठाया। आप ज़रा सोचें और ये महसूस कराया कि मैं तुम्हारी खुशी में खुश हूं, तुम्हारी खुशी में खुश हूं, तुम क्या चाहती हो। आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कितनी प्यारी बात फरमाई है। आज सोसाइटी के अंदर इसको अगर कोई करे तो लोग इसको दूसरी नज़र से देखते हैं, लेकिन हुजूर जानते थे कि सोसाइटी को किस तरीके से ब्रेक होने से बचाया जाए और एक बीवी की रिक्वायरमेंट और उसकी नफ्स नफ्सियाती तौर पर उसकी डिमांड अपने शौहर से क्या होती है। तो हुजूर ने फरमाया अगर कोई शख्स अपनी बीवी के मुंह में हलाल का लुकमा रखे, अल्लाह उस पर भी उसे सदक़े का सवाब अता फरमाता है। यानी आपने मोहब्बत से अपनी बीवी के मुंह में हलाल का लुकमा रख दिया, ये इजहार मोहब्बत का एक अंदाज है। इस पर सरकार फरमाते हैं कि इस अमल पर अल्लाह तुम्हें सदक़े का सवाब अता फरमाएगा। लेकिन यहाँ तो अब अल्लाह खैर फरमाए, कहाँ कहाँ किस किस को खिलाने का ख्याल है। बीवी का तो, बीवी के लिए तो मौका ही नहीं आता कि बेचारी को कोई खिला सके। इसी तरीके से आप देखें, बहुत सारे मामलात के अंदर बीवी को नजरअंदाज किया जाता है, इग्नोर, और इस तरह से नजरअंदाज किया जाता है कि बीवी अंदर से कुड़ने लगती है और बसा औकात तो बहुत सारी औरतें बीमारियों में गिरफ्तार हो जाती हैं कि मेरा शौहर तो मुझे पूछता ही नहीं। तो याद रखें, खुशगवार ज़िंदगी गुजारने के लिए इस उसूल को भी जहन में रखें कि बीवी इग्नोर करने की चीज़ नहीं है, बल्कि इस जुमले को जहन में रखें, अल्लाह ने औरत को पैर से पैदा नहीं किया, सर से पैदा नहीं किया, दिल के करीब की पसली से पैदा किया और बता दिया कि न ये पैर में रखने के लिए है, न सर पर चढ़ाने के लिए, इसकी जगह दिल है, इसको दिल में बिठाओ, इसको दिल में बिठाओ। तो इग्नोर ना करें अपनी बीवी को। घर में कोई फंक्शन है उसे मशवरे में शामिल करें। बहुत सारी फैमिलीज का मामला ऐसा होता है कि बस वो बहू को एंड में भी ये समझते हैं, शादी के बाद कई बच्चों के नहीं इसको दूर रखो, इससे पूछने की क्या जरूरत, हम लोग कर लेंगे ना। नहीं, वो सब कुछ छोड़ कर आई है, आप पर ट्रस्ट करके आई है, भरोसा करके आई है। उसे अपने घर में शामिल करो, मशवरे में शामिल करो, काम में शामिल करो, पूछो उससे कि क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, उसे इग्नोर मत करो। ये इग्नोर करना भी इख्तिलाफ का जरिया बनता है, और जब आप उसे अहमियत देंगे तो वो भी इस रिश्ते को अहमियत देगी, जब आप रिश्ते को अहमियत नहीं देंगे तो वो भी रिश्ते को अहमियत नहीं।
हमारे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए।